Hello guys, this is Shivam and you watching Genius Guru. Guys आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि जब भी आप कोई फॉर्म घर पे ही फिल करते हैं तो उसके फ़ोटो या कोई भी डॉक्यूमेंट जो अपलोड करना होता है उसका साइज़ वगैरह आप कैसे ले सकते हैं। जिस तरीके से उसमें साइज़ मांगा गया है उसमें, तो उसके रिगार्डिंग आप कोई भी फ़ोटो अपलोड या उसका साइज़ कैसे रिसाइज़ कर सकते हैं, ठीक है ना गाइस। फॉर एग्जांपल हम कोई एसएससी या जीडी या यूपीएसआई या जो भी फॉर्म ले लो, उसका जो हम अप्लाई अप्लाई करते हैं तो उस फोटो सिग्नेचर जो साइज़ होता है मिसमैच होता है, तो ऐसी सिचुएशन में हम वो नहीं कर पाते हैं। तो गाइज़ इस वीडियो में मैं आपको दो तीन ऐसे ट्रिक बताऊंगा जिसकी वजह से आप इजीली से साइज़ वही फिट साइज़ कर सकते हैं और स्मार्ट ट्रिक है गाइज़। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ यार कर लेना, क्योंकि मैं ऐसी स्मार्ट छोटी छोटी ट्रिकें लाता रहता हूँ। तो चलिए गाइस वीडियो शुरू करते हैं और देख लेते हैं। गाइस फॉर एग्जांपल आपका कोई फ़ोटो है या मैं एक फ़ोटो निकाल लेता हूँ गाइस इसमें और देखते हैं। ये दोस्तों एक एग्जांपल के लिए फ़ोटो ले लेते हैं और मान के चलिए एसएससी में जो साइज़ मांगते हैं वो मांगते हैं वन फिफ्टी समथिंग, ठीक है ना गाइज़। तो मैं इसका साइज़ तुरंत से देख लेता हूँ। साइज़ इसका है दोस्तों एक सौ नब्बे के बी, ठीक है ना, और ये पीएनजी फॉर्मेट में है तो कोई इश्यू नहीं है, पीएनजी अपलोड हो जाता है। तो दोस्तों अब इसे हमें रिसाइज़ करना है और रिसाइज़ करने के लिए बहुत ही स्मार्ट सी ट्रिक है गाइज़। इसे हमें राइट क्लिक करना है, राइट क्लिक करने के बाद ओपन विद पे जाना है। ओपन विद पे करने के बाद आपको माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस picture manager पे जाना है, ठीक है ना। यहाँ पे क्लिक करने के बाद सिंपली आपको क्या करना है कि दोस्तों पहले तो मैं आपको इसके बारे में थोड़ा बता दूं, कोई भी फ़ोटो होता है अगर वो ज़्यादा ब्राइटनेस है तो यहाँ पे हम ऑटो करेक्ट उसे कर सकते हैं। तो देखिए अब कितना सा अच्छा थोड़ा वाइट सा हो गया और अच्छा भी लग रहा है। अब हम जाएंगे यहाँ पे एडिट पिक्चर पे। एडिट पिक्चर पे क्लिक करने के बाद दोस्तों ये देखिए यहाँ पे एडिट पिक्चर पे जाएंगे और फर्स्टली आपको ऑटो करेक्ट पे क्लिक करना है, ठीक है ना। तो हम जल्दी से फटाफट से एडिट पिक्चर पे क्लिक कर लेते हैं और एडिट पिक्चर पे क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे इस राइट कॉर्नर में कुछ ऑप्शन ओपन होंगे, तो यहाँ पे सिंपली हमें रिसाइज़ वाले पे क्लिक कर देना है, ठीक है ना। रिसाइज़ वाले पे क्लिक करने के बाद ये मैंने क्लिक कर दिया। इस पे क्लिक करने के बाद गाइस क्या होता है कि हमारे पास यहाँ पे दो तरीके हैं। पहला तो हम ऊपर वाले पे इस पे देखिए मैं आपको यहाँ पे सिलेक्ट करके बता दे रहा हूँ इस पे, और इससे भी कर सकते हैं। और अगर कोई विड्थ या हाइट करनी है तो हम इससे भी कर सकते हैं, बट हम बताएंगे इससे, ये बहुत ही ईजिली सा है, ठीक है ना। तो हम देख लेते हैं फटाफट से। देखिए पहले तो हम इससे करके देख लेते हैं। यहाँ पे गाइस हम एक झटके में हो जाता है। अगर हम कोई कोई वैसा फॉर्म ऑनलाइन कर रहे हैं जिससे हमें साइज़ नहीं आ रहा है उसका, तो हम नीचे वाले से कर सकते हैं। नहीं तो यहाँ से भी अगर मिनिमम करना है, सबसे ज़्यादा ही छोटा करना है, तो यहाँ पे हम ईमेल स्मॉल पे क्लिक करके और ओके कर देंगे। तो देखिए गाइस, जैसा कि आप देख पा रहे हैं कितना छोटा हो गया, बट गाइस ऐसा नहीं होता, आपको ये ट्रिक नहीं करनी है, आपको ये वाला करना है परसेंटेज वाला। अब यहाँ पे हमें क्या करना है कि अगर हम इसे नीचे वाले को क्लिक करते हैं तो यहाँ पे इसका साइज़ घटेगा, ठीक है ना। और अगर हम ऊपर वाले को वन बाई वन क्लिक करते हैं तो यहाँ पे इसका साइज़ बढ़ेगा। तो सिंपली आप सिलेक्ट कर लें कि आपको कितना साइज़ चाहिए। फाइनली हम यहाँ अगर हम अपनी कर्सर को पिक्चर पे जाके ऐसे करके वहीं पे स्टॉप कर देंगे तो यहाँ पे हमें बताएगा कि 190 है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, देखना आप देख पा रहे हैं वन नाइन्टी के बी। अब हमें क्या करना है कि हम इसके साइज़ को सौ के बी करना है, तो हम इसे समथिंग सेवेंटी कर देंगे। आप अपने हिसाब से ऐसे ही कोई सा भी हो और अपने हिसाब से करके देख लिया करें गाइस। तो हम इसे अगर सेवेंटी करके देखते हैं, ये मैंने सेवेंटी कर दिया गाइस, और यहाँ पे सिंपली ओके पे क्लिक करना है। और साइज़ देखने के लिए आपको यहाँ पे सेव ज़रूर करना है गाइस, ठीक है ना। जब हम यहाँ पे करने के बाद हमें सेव करना है, सेव के बाद यहाँ कर्सर स्टॉप करना है। अब देखिए गाइस पहले कितना था, 190 था, अब हमारा हो गया है 119, ठीक है ना। तो अब हमें क्या करना है, अब थोड़ा सा और जाके हमें इसका समथिंग ऐसे करके देख लेना है, फिर से ओके करके और हमें सेव पे क्लिक कर देना है। अब देखना है गाइस, अब देखिए 180 नहीं गाइस, हमें और भी और छोटा करना है, अभी हमें यहाँ पे 70 कर देना है, हमें इसका साइज़ 100 के बी चाहिए, ठीक है ना गाइस। तो यहाँ पे हमें क्लिक करके और फिर से देख लेते हैं, ये देखिए गाइस सौ से कम ही हो गया, तो लेस देन उस वही हो गया। और गाइस ये ऐसा पिक्सल कम इसलिए दिखा रहा है गाइस क्योंकि ये स्क्रीनशॉट था। जब आप यहाँ कोई भी फ़ोटो है वो स्कैन करके रिसाइज करेंगे तो वो फाइनली सही आएगा। तो दोस्तों ये थी एक छोटी सी ट्रिक, और आप जो कौन सा भी डॉक्यूमेंट हो आप यहाँ से उसका साइज़ जो है ईजिली से रिसाइज कर सकते हैं। आपको इसके इस ये वीडियो देखने के बाद कोई सी भी वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, अगर आप अच्छे से ये स्टेप सारे फॉलो करते हैं तो। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, और कैसा लगा ये वीडियो, छोटा सा ही था दोस्तों, तो प्लीज़ यार कमेंट करके ज़रूर बताना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो आपको कल और देखने को मिलेगी। तो मिलते हैं दोस्तों कल वीडियो में, और तब तक के लिए जय हिंद।